अलो एब्रिवन नमस्कार मैं रुषित कुमार आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बढ़े जबूशन चैनल वाइफाइ स्टाडी इस पार्ट अपार्ट अपार्ट अनकेडमी चलिए तो आज बिलकुल अलग तरीके से आपको दिख रहा होगा सामने बिलकुल पढ़ाई करें चाहें कोरुना हो या जो भी हो फर्क नहीं पड़ता है क्या बच्चों नहीं चलिए तो देखते हैं कि क्या-क्या है कैसे तैयारी है आपकी चलिए कैसे तैयारी है 100 सवाल लाइव टेस्ट अगर आप तयार हो जरा कमेंट बॉक्स में लेगते हैं तर बिलकुल तयार हैं और जरा सथ बिलिंक को सेर कर दो ताकि और सारे बच्चों को पता चल सके कि 100 सवाल लाइव टेस्ट और मैं चाहूंगा कि बच्चों नेगेटिव एटेम्ट ना लेन निगेटिव अटेंप्ट ना लेना ठीक है समझ मागया निगेटिव अटेंप्ट ना लें बिलकुल धुवाधार तैयारी चलेगी हमारी और सौ प्रस्ट में कितने कुष्टन अप सही करते हो अपने नोटबुक में नोटबुक रखना और उस नोटबुक में लिखना ताकि ये राइट रॉंग और इसकीप राइट रॉंग और इसकीप ठीक है राइट आपस में बात कर रहे हूँ आज क्या बात है आपस में बात करोगे तो सीख नहीं पाओगे बस मैं जो कह रहा हूँ बिल्कु समझना ठीक है और यह हमारा टेलिग्राम चैनल जहां पर आप आड हो सकते हो आड होने के बाद पीडियो जैसे क्लास कतम होगी पीडियो आपको मिल जाएंगे और यह क्या करेगा कोरोना जब अनकैडमी लेकर आया है फ्री लाइव क्लासेश जैने बीस हजार फ्री लाइव क्लासेश अगर आपने अब तक अनकैडमी लर्निंग आप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड करिए और घर बैठे तैयारी करिए all over India में जितने सारे एजुकेटर हैं top class के एजुकेटर हैं सब की class का enjoy करिए न free of cost है जो आप कहते हो free करवा दो free करवा दो चलिए unacademy ने क्या किया free करवा दिया तो 20,000 free live classes है mission to ensure learning never stops यानि पढ़ाई आपके रूपनी नहीं चाहिए ठीक है चलिए डियाडियो की भी class बच्चे बहुत जल्द आएगा परिसान होने की जरूरत नहीं है डियाडियो की भी class बहुत जल्द देखने को मिलेगी तो चलते हैं और देखते हैं question number one क्या होए कहता है sir what is the average rate of the heartbeats per minute in highly trained athletes उच परस्चिक्षित एथलीटों में हिर्दय गती की आउसादर क्या है question number one मता हिए चलिए चलिए question number one क्या होगा sir आप कहा होँ हो बच्चे मैं घर से live हूँ मैं घर से live हूँ बस ये समझ लो घर से live हूँ ठीक है क्या समझ जवाब होगा इसका 60 bits per minute अरे यार question दो पढ़ा करो मेरे प्यारे लाले क्या कहता है एथलीट की बात किया थे normal की बात किया normal की बात किया normal कहा normal नहीं कहा न जब normal नहीं कहा तो फिर आप क्यो रिस्क लेते हो normal कहा इसने नहीं कहा न पहला जवाब गलत होगे आपका चलिए question number two rolled gold is an alloy of which of the following rolled gold निम्ण में से किसका मिस्त धातू है copper zinc copper tin copper aluminium copper zinc and nickel चलिए question number two question number two जल्दी बच्चे जल्दी क्या होगा copper aluminium अरे roll gold वही सस्ती आभूसन सस्ते आभूसन सस्ते आभूसन बच्चे देखते नहीं जाते हैं market में महिलाएं खरीद लेती है 10 रुपईया में सोने का 10 रुपईया में ऐसे गहने खरीदें बिल्कुल सोने की तरह चमकेंगे तो वह क्या होगा copper और aluminium का मिस्द धातू होता है वो copper और aluminium का मिस्द धातू होता है वो ठीक है चलिए question number 3 lightest element of product table आवर्ट सारनी का सबसे हलका तत्व ओस्मियम लिथियम गैलियम या पारा चलो explanation का आदत हो गया बिल्कुल यार देखो यही तो गलवड है बिल्कुल आज देखो 100 question में आपको कम से कम 40 से 45 question science के मिलेंगे 40 से 45 question बिल्कुल science के मिलेंगे lithium is the lightest element lithium सबसे हलका तत्व है और ओस्मियम सबसे भारी तत्व है question number 4 sodium metal should be stored in sodium धातू को किसमे संग्रहित किया जाना चाहिए alcohol, मिटी का तेल, पानी या B और C दोनो चली बते ही question number 4 बोड़ा सा तो समय दे कम से कम 10 समय दे सूचने का कम से कम 10 सिकेंड का तो समय दे आपको ताकि आपको समझ में आए मिटी का तेल या हलवा वालक को हलवा वाली question कहते हूँ ना हलवा वाली question है ये मिटी का तेल क्यों? क्योंकि sodium reactive metal है क्या है बच्चे? sodium is a reactive metal तबी तो वो अभी किरिया करेगा ना रसानिक अभी किरिया करेगा इसलिम कहा रखते हैं से केरोसीन वाइल में रखते हैं मिटी का तेल में रखते हैं ठीक है? क्योंकि नमर्पाँच इनरजी जिस्टोर्ड इन लीवर इन मसल्स इन दा फॉर्म ओफ उर्जा यकरित और मांस पेसियों में डैस के रूप में संगरहित की जाती है कार्बोहाड़ेट फैट प्रोटीन या ग्लाइकोजन या पूस्टन नमर्पाँच जल्दी पता इस मतलब इस तरह का न बढाने का अपना एक्स्पिरियंस हार चीज का एक्स्पिरियंस लेन चाही लाइप में हलवा वाला सर बहुत बने रानी कुमारी करी सर हलवा वाला अजशा घर देखना मेरा अरे बडिख जाएगा पच्चे कहें परिशाण हो आप सेलेक्शन दोलो मैं घर बुला लूँगा आपको अपने कमरे पे दिखाने के लिए कि देख लो मैं कहां रहता हूं कहां से लाइव होता हूं स्टूडियो बुला लूँगा सोडियम को चाको से काटा जा सकता है बिल्कुल बहुत चाही पांचवा नमबर कुशंगा जवाब होगा ग्लाइकोजन फैट्स कता ही नहीं होगा कहा सर उर्जा की बात कर रहा ना बच्चे उर्जा की बात कर रहा है फैट नहीं फैट से हमें उर्जा नहीं मिलता है यह याद रखना हमेशा ग्लाइकोजन के फॉर्म में यह जमा होता है हमारे बॉड़ी में कहां लीवर और मसल्स में लिवर और मसल्स में ग्लैकोजन के फॉर्म में जमा होता है क्या होगा ग्लैकोजन के फॉर्म में अभी लगता है ये कुश्टन भी आपने गलती कर दिया इस कुश्टन का भी जवाब आपने गलती करा है कुश्टन नमबर च्छे The upper and lower questions in common type of bifocal lenses are respectively सामाने परकार के dwifocal lens में उपरी और निचले भाग करमसा होते हैं किसके बने होते हैं और उतल उतल और आवक्तल या वेविन फोकस लंबाई की दोनों आवक्तल लेंस या कोई नहीं क्या होगा चलबगे कि और वो तक्राइब का चरण के बात किया तो दृनों लेंस होते हैं तो उपरिवाग की बात करेंगे तो आउठम तल निचे कि बाद करेंगे तब उप्तल लेंस होगा माइको प्लाच्मा द्वारा होने वाले रोग किस अंग पर नकरात्मक परभाव डालते हैं स्वासन एक्सक्रेशन रिप्रोडक्शन या डाइजेशन क्या होगा चल्दी बताओ क्या हुआ कुश्चन नमर सेविन स्वासन पर माइको प्लाच्मा गैल्फिटीकम आपको पता है यह सबसे छोटा जो सेल कहते हैं सबसे प्रसेल ऑस्ट्रीज का अंड़ा ऑस्ट्रीज एक सबसे छोटा जो सेल है वर्ल्ड की बात करें तो माइको प्लाच्मा गैल्फिटीकम सबसे छोटा सबसे छोटी कोशी का है माइको प्लाच्मा हमारे रिस्पैरेशन पे स्वस्थन पे नकरात्म परभाव डालते हैं यानि हम स्वस्थन ले नहीं पाएंगा अभी पता है अभी तो कोरोना आया है सब अपने मास्क लगाए फूर रहे हैं एक दूसरे से चेहरा चेपाए फूर रहे हैं यानि क्या होगा रिस्पैरेशन इज राइट स्वस्थन इज राइट एक्सक्रियेशन करता ही नहीं होगा बिल्कुल समझ लेना कुछ नम्बर एट अज कोई एक्स्प्लेशन नहीं बस केवल जवाब और सवाल करते जा रहे हैं इन विच अवता फॉल्मिंग औरगन सबाईल इस्टोड पीत निम्लिखित में से किस अंग में जमा होता है कुछ नम्बर एट क्या होगा बच्चे कि पीत निम्लिखित में से किस अंग में जमा होता है सर पीत लीवर से निकलेगा और लीवर से निकलने के बाद गॉल्मिंग में जमा हो जाएगा गॉल्मिंग में जमा हो जाएगा ठीक है वा एंजाइम विच एंजाइम कोगलेट दा मिल्क इंटू कर्ड वा एंजाइम जिससे दूद का दही में जमा हो जाता है रेनिन टैप्सिन रेजिन या साइट्रेट चलिए कुछ नमबर नाइन क्या होगा रेनिन होगा ये बिल्कुल हल्वा वाला सवाल है सवाल है यहाइसे क्योंकि सिंपल सब्गों पता है कि एसंबंग से आंग से रेनीन पेपसीन और ओर सील टीन निकलते हैं ll निकलते है तो यह किया करता है यानी दूद का दही में जमाव होगा अगर बैक्टरिया की बात करता तो लैक्टोबैसेस होता चलिया रिस्पैरेशन नहीं छे स्वसन क्या है ऑक्सिकरन है औक्सिडेशन है रिडक्षन है हाइडोलेसिस है या नन कोई नहीं है कुष्टन नमर टेन अभी सोचो हंडेट कुष्टन में केवल दसवाँ एक हिस्ट केवल वन वाइट तेन आने केवल एक भाग भी नहीं है क्या होगा एक्सीकरन दखेगा स्वक्षंग करी आक जाता है शाम के सदोग देंट धायर विद are in प complètement घायर इर इसमें जो बबल या उप उधारन है अक टल दर्पन के इंड़ी में बूलूलै अब दखो समझने केले मैं लिख दू हिंदी में बूल तब बच्चा सही जवाब देगा अगर बुलबुला लिखा होगा तब अगर बुलबुला लिखा होगा ना तब सही जवाब दोगे आई नो मुझे पता है आपको पता है लेकिन जैसे बबल देखेगा ना इंग्लिस में बबल क्या होगा बुल बुला होगा तो कैसा दिखाई पड़ता है और तल लेंस की भाती दिखाई पड़ता है ठीक है अभी नहीं पचास जब कोश्टन हो जाएगा पचास प्रस्ट होंगे तब मैं आपसे मार्क्स पूछूंगा कितने सही किये कितने गलत किय आना है अभी तो लंबा सफरताय करना है विच सेल्स इन आवर बॉड़ी हैद लिष्ट रिजनरेटिव पावर हमारे सरीर की कौन सी कोशिकाओं में पूनर योजी सक्ति सबसे कम है ब्रेंसेल्स मसल्सेल्स बोन सेल्स या लिवर सेल्स कुश्टन नबर बारा अगर सेशन पसंद आया ये 100 कोश्टन की सरिंकला तो यार सेयर कर देना अपने दोस्तों में अपने गुरूप में जहां भी आप जूड़े हो और सेशन को लाइक करना थोड़ा बता है लाइक और कमेंट से ना हमें भी मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है लगातार क्ल या जस्ट आपॉजिट क्या हो जाएगा लीवर सेल्स होगा क्या होगा लीवर सेल्स होगा फॉग, क्लाउड और मिस्ट आर एक्जाम्पल्स ओफ कोहुरा, बार्दल और धूंद किसके उदाहरन है एरो सॉल या सॉलिड सॉल या फोम या जेल क्या होगा कुशन नमर तेरह Question no.13 चल्दी एरोल त्यनके उधारन है किसके उधारन बच्चे एरोल के उधारन है हमेशा समझेगा कि एरोसल जितने भी है इससे क्या निकलेगा तो इससे CFC निकलता है क्लोरो-फिलोरो कारभन निकलता है जिससे ओजोन परत को नुक्सान पहुचता है ओजोन परत को नुक्सान पहुचता ठीक है कॉक्रोच cannot survive in the water because it's disparatory organ is कॉक्रोच पानी में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि उसका स्वसन अंग है गिल्स, ट्रैकिया, फेफडा या pulmonary sack क्या होगा बच्चे continue, कुशन नुमर 14 क्या जवाब होगा जरा बताए, कुशन नुमर 14 का जवाब क्या होगा quick, जल्दी, जल्दी क्या होगा अरे इसा ट्रैकिया होता है इससे लिए स्वसन अंग उसका जीवित नहीं रहता है पानी में पानी भर जाएगा वो सांस कैसे लेगा अगर गिल्स की बात करेंगे जिसको गल्फडा कहते है यह किस में होगा यह मछली में होगा लंग्स की बात करेंगे तो मैंमल्स में होगा ठीक है, क्या होगा बच्चे ट्रैकिया इज राइट question number 15 which of the following is used to purify the muddy water दल्दले पानी के सुद्ध करण के लिए निम्न में से किसका परयोग किया जाता है common salt, potassium, aluminum powder या bleaching powder क्या होगा question number 15 question number 15 जल्दी दल्दले पानी के सुद्ध करण के लिए निम्न में से किसका परयोग किया जाता है question number 15 जल्दी बताओ, कमचे हम 10 सेकेंड के तो time मिले आपको सर अगर केवल होता न, केवल कहता कि पानी के सुद्धी करण के लिए तो हम जूज करते bleaching powder लेकिन कहा मिट्टी वाला पानी दल्दली पानी को सुद्ध करना है तब पोटास फिट करी होगा मालो यह कुँआ है वेल है और पानी गंदा है पानी गंदा है तो हम bleaching powder डालते हैं पानी purify हो जाता है लेकिन दल्दले पानी को सुद्धी करन के लिए हम पोटास फिट करी का यूज करेंगे आपको हमबख है कि भाई आप पोटास फिट करी का chemical formula क्या होगा किसी और दिन मैं करवा दूंगा कुशन नंबर 16 ब्लड में भी प्यूरिफाइड बाय रक्त का सुद्धी करन किया जा सकता है किसके दवारा डालेसिस के दवारा ईलेक्ट्र असमोसिस के दवारा यह to be lazan के दवारा यह फिल्ट्रेशन के दवारा चलिए चलिए ओं माइ गॉड्ट किसने लिए ओं माइ गॉड्ट ओं माइ गॉड्ट किसने लिखा दिख तो जाए यहीं तो चाहिए नई समझ मारा इसकीप कर जाना डालेसिस करते हैं क्या करते हैं जानिस ब्लड को हम प्यूरिफाइज करते हैं उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है डालेसिस कहा जाता है ठीक है गॉट इट चलिए कुछनमर 17 आरेच गुरुप वाज डिस्कोबर्ड इन आरेच समूग या आरेच फैक्टर की खोज किस वर्स में की गई थी कुछन नमर 17 का जवाब देजी जल्दी कि चल्दी कुछन नमर 17 का जवाब क्या होगा क्या होगा 1940 कई सारे बच्चे उसे 1930 कहेंगे बेलकुल सही जितने भी केमिकल फॉर्मूला अपने डाला देखो ये जब वीडियो वीडियो आफ लाइन हो जाए तब ये केमिकल फॉर्मूला डालना ताकि मतलब मुझे भी लगे ना किसनी बच्चे ने सही जवाब दिया है किस बच्चे ने सही जवाब दिया है जवाब क्या होगा इसका 1940 1930 में सर्फ बलड गुरूप की खोज की गई थी 1930 में बलड गुरूप की खोज की गई थी यहां आरेज फैक्टर की बात किया तो आप blood group के चक्कर में गलती कर बैठे 1930 में blood group की खोज की गई थी याद रखना सॉरी 1900 में 1900 में blood group की खोज की गई थी और 1930 में इसे नोबेल पुरुषकार मिला था 1900 में blood की खोज की गई थी ठीक है ऐफरीकन ट्रेपैनोस्यासिस डैश के रूप में भी जाना जाता है बताव कुछ्ण भार ठारा क्या होगा कोरोना क्या वायरेस है भाया उमंग जी कहा से آय थे हो बताओ उमंग को बताओ यार किस उमंग में है कोरोना क्या है यह पूछ रहा है बच्चा sleeping sickness sleeping sickness जो मिंदरा रोग कहते हैं CC fly CC fly है न यानि क्या होगा trypanosoma प्रूटो जोवा का नाम ट्रीपैनो सोमा है याद रहेगा तो शिलिपिंग सिकनेस को अख्री की ट्रीपैनो सोमयासिस के नाम से जानते हैं चाटने से फैलता है तो सिशे फॉलाई की ती舆ए ठीक है कि विए फोर्मलाफ सोड़ा एस सोड़ा राक का रसाइब्स सूत्र क्या है एने टू-सी-ो-3 इंटू-टीनेस-टू-ओ- एने-स-ची-ो-3-इंटू-टीनेस-टू-ओ- और इस तरह के कोश्चन्स रहे लिवे बहुत लाइक करता है ठीक उसी परकार जिस परकार आप like करते हो ना समझरे हो ना मैं कहना क्या चाह रहा हूँ ठीक सिपरकार जिस परकार आप like करते हो उसी परकार chemical formula वाला reflecting रेलीवे बहुत पसंद करता है याद रखना तो NA2CO3 सोडा राख कर रसानेट सूतर की बात करेंगे chemical formula of soda as क्या होगा NA2CO3 is right देखें which of the following pairs of material is commonly used in rechargeable batteries used in torch lights, electric saver etc यानि torch with the saving machine trimmer अरे वही trimmer जाद डाली trim करते हो न recharge करने वाले battery में निम्न में से किंदो पदार्थों को अपयोग किया जाता है प्रयोग किया जाता है iron cadmium, nickel cadmium, lead तथा lead paroxide या zinc तथा carbon क्या होगा अरे यार हमारी type right carbon चलिए चलिए बता दो क्या होगा question number 20 nickel तथा cadmium nickel तथा cadmium का यूज करते हैं जो आप देखना जो trimmer लेते हो ना देखना उसमें nickel तथा cadmium की battery होती है ठीक है बच्चे question number 21 with reference to gravity what is G called गुरुत्वे त्वरन के सापेक्ष जो बड़ा जी है वो क्या कहलाता है gravitational constant gravitational attraction gravitational force या acceleration due to gravity question number 20 क्या होगा question number 20 क्या होगा जल्दी क्या होगा gravitational constant यानि गुरुत्वे तूरन के सापेक्ष में जो बड़ा जी है बच्चा वो क्या कहलाता है gravitational constant यानि गुरुत्वा कर्षन इस्तरांग कहलाता है इस्तरांग कहलाता है ठीक है which of the following is used in making telescope telescope बनाने में निमने कित्में से कौन सा उप्योग किया जाता है autol lens autol darpan utol lens utol darpan क्या होगा question number 22 जल्दी क्या होगा convex lens telescope बनाने में किसका उउज करते हैं convex lens का यूज करते हैं क्या यूज करते हैं बच्चे convex lens का यूज करते हैं gas filled with LPG to detect any leakage किसी भी रिशाव का पता लगाने के लिए LPG में भरी गैस ये बार बार बच्चा गलती करता है तो ethile mercubtane methyl mercubtane या ethane mercubtane या methane mercubtane और बच्चा confuse करता है किस में बच्चा confuse करेगा option number A और B में confuse करता है चलो बता तो इस क्या होगा ये दोनों में confuse करता है बच्चा चाहोगा ethile mercubtane याद रखना ethile mercubtane is right ethile mercubtane is right methyl करता ही नहीं होगा कई सरबच्चे methyl के चक्कर में गलती कर बैठते हैं देखो कई सरबच्चे methyl कह रहे हैं इसलिए कहा है इसलिए मैंने कहा कि दोनों में confusion होता है होगा ethile chemical formula of limestone चूना पत्थर का रखानिक सोतर क्या होगा CAO, CL2 CAOS2 CAO या CACO3 question number 24 जल्दी question number 24 क्या होगा चाहोगा CACO3 चूना पत्थर क्या होगा बच्चे chemical formula of limestone चूना पत्थर का रखानिक सोतर CACO3 CACO3 is right who discovered blood groups रख्त सम्हों की खोज किसने की Robert Brown Karl Landsteiner Robert Hook या Ernest Hacker question number 25 question number 25 चल्दी रख्त सम्हों की खोज किसने की किसने की Karl Landsteiner ने blood group की खोज कब की 1910 में किया इसलिए उन्हें 1930 में Nobel प्रुसकार मिला है किसमे चिकित्सा में या medicine में ठीक है ज़रा comment box में बता है Robert Hook ने किसकी खोज की Robert Hook ने किसकी खोज की Robert Hook ने किसकी खोज की Extra glucose in body gets converted into glycogen and is stored in सरीर में अतरिक्त glucose glycogen में परिवर्तित हो जाता है तो ये कहां जमा होगा अस्टमक, लीवर, पैंक्रियाज या बाईल Q26 किसकी खोज की बाहुत बढ़े हाँ देखे, दूसर जो अतरित glucose, glycogen में परिवर्तित होगा ये कहां जमा होगा यकरित में जमा होगा कहां होगा बच्चा यकरित में जमा होगा Q26 Father of vaccination टीका करन के जनक कौन है Edward Jenner, Robert Coach Louis Pasteur या लेजिंडर फ्लैमिंग Q27 Father of vaccination टीका करन के जनक किसे माना जाता है जरह बताई कमिट बॉक्स में Edward Jenner, Robert Coach या लूई पास्टर या लेजिंडर फ्लैमिंग बताओ क्या होगा अरे लीवर लिखो लवर मत लिख दो इसाने जी लीवर के जगा लवर लिख रिए बताओ यार गलते से टाइप हो गया ओको आई मत बना दो कुछ भी लिखने लगते हो आप लोग Edward Jenner ने सबसे पहले टीका की खोज की तो कौँ सा टीका? चेचक किसके बच्चे? चेचक की खोज चेचक के टीका की खोज की थी Robert Coach की बात करेंगे तो TB का जो बैक्टरिया है TB का जो बैक्टरिया है उसकी खोज की गई थी Robert Coach के द्वारा Louis Pasteur ने पास्चुरी करन की खोज की और लेगजिंडर फ्लेमिंग ने सबसे पहले क्या बनाया? तो कववक से कववक से क्या बनाया? एंटिबार्टिक पेनिसिलीन रिदिदर फ्लेमिंग ने पेनिसिलीन बनाया इंजाइन क्या है? विटामिन है? बैक्टरिया है? बायो कैटलिस्ट है? या वाइरस है? चलिए PDF मिल जाएगा? देखो अभी तो 28 कोशन है कितने कोशन सही किया तो ने? PDF के लिए परिसान है हैरान है ये भगवान भला करे उनका PDF वालों का अरे इंगलिज में बोल दिया चिकेन पॉक्स बोलते हैं चेचक को तो क्या ये बायो कैटलिस्ट है? इंजाइम क्या है बच्चे? बायो कैटलिस्ट है उत्प्रेरक का काम करता है ये जैसे HCL हाड्रोक्लोरिक एसीड क्या एक एंजाइम है ये क्या करता है? भोजन को उत्प्रेरी करता है नि तेज करता है पाचन करिया को जब हम विश्वत रेखा या भुमंद रेखा से उत्रे धुरूब के ओर जाते हैं तो त्वरन के कारण जी गुरूत्व का मान क्या होगा? समान रहेगा घटेगा बढ़ेगा ये अप्रोक्लोरिक में से कोई नहीं कुछन बूरूर्नतिस कुछन बूरूर्नतिस क्या होगा? बढ़ेगा उत्रि धुरूब की ओर जाएंगे तो बढ़ेगा जी का मान क्या होगा बढ़ेगा किसके कारण due to acceleration due to acceleration question number 30 which one of the following cells produces antibodies नमलकित में से कौन सी को सी का antibody का उत्पादन करती है monocyte, basophil, lymphocyte या कोई नहीं चलिए lymphocyte अरे यार ये WPC का part है WBC का part है का antibody बोलता नहीं तुमारे antibody कमजोर है WBC का part है यानि lymphocyte क्या होगा lymphocyte is right तो तीस question ये बिल्कुल science कहते है फिर बीच में आपको science के question मिलेंगे फिर आपको बीच में science के question देखने को मिलेंगे ठीक है वच्चे उसलिए आगरे लेगे सूरत में राष्टरवादी परत्यस्री सम्मेलनके अधिक्स्ता यानि दिसंबर उनिस्सू सात में सूरत में राष्टरवादी परत्यस्रीस का किस सन्ने की लाड़ा लाजपतराय श्रीयर रास बिहारी घोस ने अधिक्ष्टा की थी तूने सो साथ में ही याद रखना क्या होगा रास बिहारी घोस इज राइट विच अब फॉलिए इंकरेक्ट नम्रिकित में से कौन सा गलत है कुछ्छन नंबर 32 बताएगे अपरसा हो दा इच अच्व थर्टी यह थो थाइट आच पर गवर्नर गवर्नर इच अपूंटा इच प्रेसिदेंट। इज एजर रिचन प्रेसिदेंगौनर संदे जटरी़ खेंट रहकुछ्ण नंबर 32 क्या होगा एक गलत है क्या है एक गलत है ठीक है बच्चे क्यों गवर्नर के लिए जो एज है वो चाहिए कितना मैगमा के ठंदा होने से बनने वाल चटानों को क्या कहा जाता है चलिए क्या होगा एक नियस राक्ष जिसको आगने चटान कहते है जिससे क्या कहते है आगने चटान कहते है यानि आगनी से जो निर्मित हुआ उसे हम आगने चटान कहेंगे कुसर मच चाउतिस नम्लिकित में से कौन अलफ्रेड नोबेल दोजार उनिस की स्मिर्ति में आर्थे विज्यान में सिवरिक्स रिक्स बैंक पुरुषकार प्राप करता नहीं है चलिए यारे कोश्टन सीधा सीधा कहा कि बहिया बता दो एकनॉमिक्स में किसे नहीं मिला है एकनॉमिक्स में किसे नोबेल पुरुषकार नहीं मिला है दोजार उनिस में अरे यार ऐसे मज़ा नहीं आता है जो भी क्लास मिल रहा है बताओ क्या चाहते हो कि लास ना मिला आपको बताओ ये तीन महासे हैं जिनको 2019 में नोबेल मिला है एकनॉमिक्स में ये महासे हैं इनको नहीं मिला है इनको नहीं मिला है ठीक है कुछ प्लास्टिक ऐसे होते हैं जिनें जब एक बाद ढाला जाता है तुनें गरम करके नरम नहीं किया जा सकता उन्हें क्या कहा जाता है थर्मो सेटिंग पॉलीमर पॉली विनाइल प्लॉराइड थर्मो प्लास्टिक पॉल्यू रेटेंस या उच्छ घंत्व पॉलेथिन कुछ नमर 35 क्या होगा कुछ नमर 35 क्या होगा जल्दी हर्मो सेटिंग पॉलीमर कुछ जब एक बार हम ढाल देंगे तो फिर इसे गरम करके हम नरम नहीं कर सकती है घरम करके नरम नहीं कर सकते हैं ठीक है भारत ये संविधान कर नमर्कित में से कौन सा नुच्छ राष्टपती के चुनाओ के तरीके से संबंदित है बावन तिरपन चववन पच्पन कोशन मच्छ तिस आज मैं एक्स्प्लेनेशन दे ही नहीं रहा हूं कि किस में क्या मिला है मैस बस केवल बताते जारहों बेस्पल यही समझना पच्पन कुछ लोगों को लगेगा चववन क्यों नहीं सर चववन में इलेक्षन है लेकिन पूछा है क्या चुनाओ के तरीके की बात किया है शेद में राष्टपती के चुनाओ लेकित है तो मैं चववन के साथ जाता लेकिन अगर तरीका पुछा है मैनर पूछा है तो किस के साथ जाएंगे 55 के साथ जाएंगे कौनज भारती पत्रकार 2019 में रेमन मैक से से प्रुषकार पाने वालों में से एक था बर्खादत रविश कुमार अधनब गुस्वामी राजदिव तरदिसाई बेलकुल हलवा वाली सवाल कुशन बर 37 का जवाब क्या होगा रविश कुमार गौरी लंके सवाट के से मिलाजरा कमेंड बॉक्स मत आईएगा गौरी लंकेस अवाड किसे मिला है गौरी लंकेस प्रुषकार किसे मिला है कमेंड बॉक्स में बताईएगा कहता है सर नम्लिकेत मैंसे किस विश्व के नेताओं के साथ परधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने अक्टूबर 2019 में तमिलनाडू के ममाल पूरम में एक दूसरे अनुपचारिक सिखर सम्मेलन और प्रतिनिधी मंडल अस्तर की वारता आयोजित की मुहम्मद बिन सल्मान अल साउथ सी जिन पिंग सिंजो अबेक वलादिमित पूतीन क्या होगा कुशन बढ़ारतिस गौरी लंके सवार रविश कुमार को ही मिला याद रखना सी जिन पिंग के साथ बैठक होवी है ता मिलाडू के ममाल पूरम में मुदी जी और सी जिन पिंग जो कहां बया यही तो परिशान किया है कोरोना बेज कर इस ने परिशान किया है कोरोना बेज कर नहीं विच इस दा मोस्ट अबॉनेंट मिनरल इन अर्थ कॉंटिनेंटल क्रस्ट पिर्थवी के महाद्यूपीय क्रस्ट में सबसे परचूर खनिज कौन सा है पैरोक्षिन क्वार्ज फिलास्पर याब रख क्या होगा अर्या लगतार क्लास लेन डा सुवद से नों से 10 थाफिर दस से 11 अनकाडमी पे फिश들 किया फिलसपर एक आसा खनीज है जो पिर्थवी के महाद्यूप्य करष्ट में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है देखो यह हमें लगता है वो दीखेगा नहीं यह कड़ जाएगा तो इंग्लिस वाले थोड़ा मापी चाहेंगे इंदियवाले देख लेना रॉलेट एक्ट क्या था कुष्टन नबर चालिस क्या है यह कुष्टन कटेगा उसके लिए मैं मापी चाहूंगा बच्चों तो रॉलेट एक्ट क्या था मैं बता दे रहा हूँ है इसने राजनितिक गतिविद्यों को दवा दिया और दो साल तक बिना किसी मुकदमे के राजनितिक कैदियों को रियासत में रखने की अनुमती दी जिससे बिना अपेल बिना वकील बिना दलील कहा गया बिल्कुल कोस्टन करिए आप मेरे टेलिग्राम पे जुड़कर कोस्टन करिए मैं बिल्कुल आपको जवाब दूँगा ठीक है कुछ नमबर 41 में से कौन प्रायदूपिय भारत के अब सबसे लंबी नदी है लूनी नर्मदा क्रिशना गुदावरी क्या होगा कुर्शननुबर 41 कुर्सर नमबर 41 जल्दी बिलकुल हलवा वाली सवाले सर गोदावरी को क्या कहते हैं प्राइदीपिय भारदे सबसे लंबी नदी जिसे बोडी गंगा कहते हैं जिसे बोडी गंगा कहते हैं विच अव दफॉलिविं कंट्री होस्टेड ट्वेंटी नाइंटीन वर्ल्ड रगभी कप नमले कि तुमेंसे किस देश ने दोजार उनिस विस्व रगभी कप की मेजवानी की है चलिए जापान क्या होगा जापानिच राइट अंसर चेरव इच वेरी ओल्ड ट्रेडिशनल डान्स और विच अव दफॉलिविंगी स्टेश्ट चेरव निम्ण मेंसे किस राज्य का एक बहुत पूराना पारंपरिक निर्ति है गोवा हिमाचल परती छत्यजर मिजोरम क्या होगा कुर्शन नमर्टेटिस मिजोरम चेरव कहां का एक परंपरिक निर्ति बच्चे मिजोरम का एक ट्रेडिशनल डान्स है ठीक है तीसरा बौध परिशत की सहरन आयोजित किया गया था इन विस सेटी वास थर्ड बुद्धिस्ट कॉंसिल हेल्ड तक्ससीला पाटले पूत्रा स्रावस्तिया रंगून चेले बते ही क्या होगा तीसरा की बात किया ना कहा होगा देखो पाटले पूत्रा और कुंडलवन कस्मीर तो तीसरा के बात किया तो तीसरा कहा होगा पाटले पूत्रा में कि सीवी रम्मन की योगदान को मनाने के लिए राष्ट्य विज्यान दिवर्स कब मनाए जाता है बाराज जनवरी चौदा नौवंबर पचीछ दिसमवद्य अठाश फर्वरी चल्दी वते ही क्या होगा रंगून कहां लिख दिया भाईया मेरे पिया गए रंगून 28 फर्वरी को बनाते हैं भाईया हमारा लैप्टॉप की बैटरी टेंसन ना लो लैप्टॉप चार्ज है 25 दिसमबर को सुसासन दिवस 14 नौवंबर को मधुमेरी दिवस 12 जनवरी को यूबा दिवस नमलिकित में से क्या पिर्थवी के वातावरन को बनाया रखने में मदद करता है विच वदा फॉलोविंग हेल्प कीप आर्स एट्मोसफेर इन प्लेस चंदर्मा का गूर्तवा कर्शन बल अपने धूरी पर पिर्थवी का घूमना पिर्थवी का घूंबर आ Хण है स cambiar संब क्या होगा तो क्या होगा टिल्थिवी का गुल तो महां ऐसको वह एक राइ stub 천 इँग्ळे वीचिस्टिरिकल साइट इस लोकेट्ट इन जैगड इन char ओड़िशा ओड़िशा के जैगड में कौन सा किसे कौन सा इतिहासिक अस्तल स्थित है गुप्त वंस के राजा का एमपी थीटर बंगाल के नवाबों का महल या असोक का रॉक एडिक्ट्स या ये सभी क्या होगा तो असोक का रॉक एडिक्ट्स ये लोकेट है असोक का जो पत्थर का जो सिला लेख है बच्चे पत्थर का सिला लेख है वो औरिसा के जैगड में लोकेट है इस थीत है ठीक है ओल वाले कट गया कर बैठे गलती खुजी मनाव आप क्या कहें नहीं लाइक नहीं करना है लाइक नहीं करना है मैं कहा कहता हूँ लाइक करने के लिए आप लोग घरते ही नहीं हूँ वो इस दो आप लोग गजाओ नहीं हूँ जोली में लोग वोग टो आप लोग वग्याव सिवा इवरिदे लाइड लुट्टर्मा रिमा हुजा निलिमा चितजो पेकर या मन दिपक नावयार सनव ठीट जब अरे रोने क्या वाज वहां गई अरे क्या मेरा फ्लैट है वह बगल वाले फ्लैट में पता नहीं को बच्चा रो रहा है ठीक है तो आप कहें परिशान हो यार मैं पढ़ा रहा हूं मेरा माइंड तू डाइवर्ट नहीं हो रहा है तुम्हारा माइंड क्यों डाइवर्ट हो रहा है निलीमा चित गोपेकर दा रिलेक्टेंट फैमिली मैन सीवा एंड एवरिडेल लाइफ पुस्ता के लिए का कौन है निलीमा चित गोपेकर हैं 2019 में रिकॉर्ड जितने वाले 60 बार किस भारतिय फुटबाल खिलाडी को AIFF मेंस फुटबालर आप दा इयर नामित किया गया था अने रुद्धापा उदंत सिंग सुनिल चेतरी या संधिया जिंगन क्या होगा ब्लैक मैजिक सो मंडे से दिखेगा बच्चे परिशान ना हूँ जेपी एदिवनसी को बहुत चिंता है यार नौकरी ले लो साधिब्या भी हो जाएगे तुम्हारी सुनिल चेतरी कौन बच्चे सुनिल चेतरी कुश्चन नुबर पचास नमरिकेट मैं से कौन एसिया में तिसरा सबस्यातिक आपादी वाला देश है इंडोनेसिया इराख बांगलादेश है चौड़ाट कुश्चन नुबर पचास क्या होगा अब अपने मार्क्स एर करो कितने मार्क्स आये कितने नेगेटिव हैं कितने स्किप किये सबसे अधिक आबादी की बात करता है सर बांगलादेश करते नहीं होगा यह याद रखना मुस्लिम पोपुलेशन की बात करेंगे तब बांगलादेश की हम सोचेंगे इंडोनेसिया सबसे तीसरा सबस्यादिक आबादी वाला देश है ठीक है और मुस्लिम पोपलिशन की बात करेंगे वर्ल्ड में सबसे आधा कहाँ इंडोनेसिया में 36, 40 बटा 40 बटा 50 50 बटा 55 5 कहाँ से ले आए घर से कुछ नहीं हो सकता है उनका पांच पिछले सटर्डे वाले जोड़क रखे हो गया बहिया जिसने 50 में से 35 किया ना बिना निगेटिव यानि जिसने 35 सही किया है बिना निगेटिव बिल्कुल बहुत अची तयारी है जोकि 100 मतलब 70 रेशियो हमारे देखेंगे तो 70 कोशन सर मैं सही कर रहा हूँ बिना निगेटिव किये हुए ये तयारी हमारे बहुत अची है यानि अब इसे मैं 80 कर सकता हूँ अगर मेरे 70 आ रहा है बिना काटे कूटे बिना काट कूट किये बिना निगेटिव किये तो हमारे तयारी बहुत अची है मैं सत्तर से असी पहुँच सकता हूँ सर कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है अधरवाइस नेगेटिव करके तो बाती अलग है चलिए आप देखते हैं कुशन मरिक्यावन निम्रिकेत में से कौन पहले लोगसभा के उपाध्यक्स थे एक ये गोपालन एम अनंत सैनम आयंगार एमिन कॉल या रभीरे कुशन मरिक्यावन सर पहले उपाध्यक्स की बात करेंगे एम अनंत सैनम आयंगर पहले उपाध्यक्स है कॉशन मरिक्यावन नॉम्बर 2019 से ताल प्राइधा ने सार Kazakh सार्गा यज था बिल्कुल हल इससे आसान सवाल हो ही नहीं सकता को मिल्या फिप्टी टू इस inmーry हो गो ही नहीं सकता यह हमेशा याद रखना किख इस चो शाल कत्ता ही नहीं होगा कि कि एक है Terre पॉलिविंग पार्व सब्सक्राइब इंडिया डिल्स विट सिटीजन से भारत के सम्मिधान कर भागों में से कौन साना अगरिकता से संब्दित है भाग 5 भाग 4 भाग 3 भाग 2 पूछन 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 चाहते हो आप जवाब देदो ए घंटा ऐसा ही टाइप करते होगे सरकेन आइक आसको सब्सक्राइब पूछले न टेलिग्राम चैनल पे अवे तो जवाब देदो यहां यानि भाग 2 में आगरिकता भाग 3 में fundamental rights भाग 4 में DPSP भाग 5 में center लियानी केंट्र कुछन पूछन पूछन 14 पर से कमायों के बच्चे को भारति स्मिधाने की सनुछिर के तहत किसी में करखाने में काम करने के लिए नियोजीत नहीं किया जा सकता अब से 23 24 15 या 21 क्या तो पाट 24 में 14 वर्ष से कमायों के बच्चे को नियोजीत नहीं किया जा सकता यानि परतिबंध लगाया गया है कुछन पूछन पूछन पर था तो वैसाली में अपनी राजधाने के साथ वज्जी एक अलग सरकार के रूप में जाना जाता था तो समाजवाद गन या संग लोगतंतर या पंचायती कुछन पर पच्चपन लोगतंतर सर सोचो विश्व का सबसे पुराना लोगतंतर की बात करते है न जब तो महाजन्पद में कौन है वैसाली महाजन्पद, वैसाली महाजन्पद ये सबसे पुराना लोकतंतर था, यानि बिहार को लोकतंतर का जनक कहा जाता है, जननी माना जाता है, ठीक है, आरभिया यदिनियम किस वर्ष में पारिट किया गया था, 1934, 1949, 1935, 1925, चलिए क्या होगा सर 1934 के अधिनियम हिल्टन यंग कमीशन के सिफारिस पर एक आया गया था अर्वाई एक्ट 1934 35 में अस्थापना हुआ तो एक्ट की बात किया तो क्या होगा 1934 नम्निकित में से किसे सांसर बिरला मेमोरियल आवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया चलिए बताइए कुशन वर सतावन देख लिए आपके तैयारी कैसी है कुशन कैसे गलत करते जा रहे हो तनूप पदमनाभन को 2019 में सांसर बिरला मेमोरियल आवार 2019 से सम्मानित किया गया कुशन मठावन अंदराष्टे किर्केट के कप्ताविं ग्रूप में सबसे अधिक 150 से अधिक एस्कोर बनाने का रिकॉर्ड बनाने है तू अस्ट्रेलिया के डाउन ब्रैडमेन को अमिले की दमें से किस किर्केट खिलाड़े ने पीछे छोड़ दिया के इन विल्यमसन फाप डुपलोसिस जो रूट या विराट को हली कि जिस जो लेट से सुरू किया है डियर सुरुवात के तीस कोश्टन के वाद साइन से थे से जेल में विराट कोहली ऑस्टेलिया के डाउन ब्रैडमेन की बात करेंगे तो विराट कोहली ने पीछे छोड़ दिया भारत मने मिल्कित बंदर गाहों में से किसका नाम बजलकर दीन दयाल बंदरगा रखा गया है मौर्मगोवा गाउ कुलकाता कोचिन या कांडला से लिए बता ही क्या होगा सर दीन दयाल बंदरगा की बात करेंगे कांडला और कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है जरा कमेंड बॉक्स मताइए कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया जरा कमेंड बॉक्स मताइए स्यामा परसाद मुकर्जी पोर्ट ट्रस्ट कोलकाता का नाम रखा गया मार्मु गोवा कहा है गोवा में है कोचिन कहा है केरल में 2011 की जंगनना के अनुसार भारत में सक्सादर क्या है 74.04 परतिसत 76.04 परतिसत 78.04 परतिसत 72.04 परतिसत और याद रख लो 2020 में अगर नौकरी नहीं ली तो भीया 2021 में फिर से जंगनना है और पूरा डेटा जो तुमने दस साल का डेटा था याद रखा है न सारा डेटा बदल जाएगा और फिर से परिशान हो जाओगे लड़ जड़ा तू लड़ जड़ा सुने ना जोड़ दिखा तू जोड़ दिखा चैपुट गार दे लेट्स क्रैक इट तो आग लगा दो एकदम वाइफाई चैंप टिम आपके साथ है यूज करिए कोड और जोएन करिया अनकैडमी तो 74.04 प्रतिसत यह लिट्रेशी रेट है 2011 की जनगन्दा के अनुसार कुर्शन नुबर 61 विचमता फॉलिविंग नेशन वास्ता रुणरप इन दे आएसेसी ओडियाई वर्ल्ड कप 2019 आएसेसी ओडियाई विश्चु कप 2019 में लिखित में से कौन सा राष्ट उप विजेता था नुजिलेंड यह असान सवाल हमेशा गलत होते हैं क्योंकि ओवर कॉंट्फिडेंस हो जाते हैं ओवर कॉंट्फिडेंस का सिकार हो जाते हैं ठीक है चलिए देश के भीतर और बाहर दोनों जगा भारतिय कला की समझ को बढ़ावा देने और परचारित करने के लिए भारत सरकार ने दिल्ली में ललित कलाक आदमी के स्थापना की कब की कोश्टन को सीधा बनाया जा सकता है कोश्टन सीधा बनाया जाते हैं लेकिन अब परचलन बदल गया आप से गल्ती कराने के लिए थोड़ा सा भीतर बाहर किया है सीधा सा कोशन क्या था कि बचातो ना ललित कला कादमी के स्थापना की यह पूछ लो लेकिन पूरी कहाने लिख डाले भाई साहब ने 1954 में ललित कला कादमी के स्थापना की गई और 1954 में ही भारत रत्न पद्मभूशन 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 पद्मश्री की शुरुवात की गई देखल जाई जब सेलेक्शन ना होई न तब उझाई तब उझाई अभी नेखे बुझात एक डैस एक गहरी घाटी है जिसमें बहुत खड़ी सीधी भुझाए है और यह उसके सिर्थ और उसके तल की चौड़ाई के बराबर है चलो बताओ गॉर्ज कहते हैं क्या किते हैं उसे बच्चे गॉर्ज कहते हैं यानि गहरी घाटी जिसमें बहुत खड़ी सीधी भुझाए हैं और उसके सिर्थ और तल की चौड़ाई बराबर है उसे हम गौर्ज कहते हैं किसी दिन समझा देंगी इस को लाके और पूरा explain कर देंगी तो समझ में आजाएगे यह गौर्ज क्या है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बच्चे कर देंगे थे गुजरात 36 गण उत्रपरदेशा औरी साथ क्या हुआ कि मैंने कहा नहीं आता है तो इसे किप किस दिन काम देगा लाले इसकिप किस दिन काम देगा सके कर चा जाओ लेकिं करोके नहीं कर तो दो यार उनेस में Capital Re אחד में सिर्ज सकोरर के रूप में अपना छठा गूल्ड़न सू किस ने प्राप्त किया लोनल मेसी फ्रांज बिकन वायर क्रिष्टियानो रोनाल्डो या जोहान कुरुप कुछ नमर 65 कुछ नमर 65 जल्दी लोनल मेसी क्या होगा बच्चे लोनल मेसी इज राइट लोनल मेसी इज राइट कई बार करा चुके हैं कई बार करा चुके हैं याद रखना गलती मत करना यार ऐसे गलती करोगे कैसा सेलेक्शन होगा कई सारे कोश्चन आपको यह सीए जेसल में भी देखने को मिल सकते हैं वाट इदप प्रियोडिक्टी ऑफ हैलिस कॉमेट हैली के धुमकेतू के आधिकता क्या है अधिकता क्या है जरा कमेंड बॉक्स बताई यह और फिर से मैं आपको बता दू कि तुमोरो यानि कल आठ से दस बजे सुबह लाइव क्लासेस बिल्कुल पुराने धर्रे पे होंगी मैंने गुजारिस करा है कि चलो अगर मुझे मैं बीमार भी पढ़ जाओ तो आपका प्यार है मुझे कुछ नहीं होगा तो जुणना मत भूलना सुबह आठ से दस बिल्कुल लाइव क्लासेस से ये चिसल को ध्यान बेर रखते हुए ठीक है बुझा गई तो ये जवाब क्या होगा बच्चा 75 से 76 यानि ये दिखा गया लास्ट ले 1986 में 75-73 वर्स के बाद फिर 2062 में दिखेगा 2062 में दिखेगा ठीक है चलिए भारत माता की पेंटिंग मूल रूप से किसके द्वारा बनाए गई है रविन नाथ टैगोर जैमनी रुवाय नंदलाल पोस या अब निंदर नाथ टैगोर कुशन मर सर्शट बते है क्या होगा अब निंदर नाथ टैगोर ने भारत माता की जो पेंटिंग देखते हैं आज की जो भारत माता देखते हैं पैंटिंग सबसे पहले अब निंदरनाथ टायगोर ने बनाया था तीके बच्चे किज भारती तिहासकार ने इसराइल का परतिष्टित डेन डेवीट फुसकारची था इंडियन हिस्ट्रियन ओन इज्राइल्स प्रिस्टीजियस डैन डेविट प्राइज संजे सुब्रमन्यम मिद्दूला मुखर्ची इरुफान हबीब या सुमित सरकार कुश्चन नमर 68 क्या होगा देखो इस सेशन में भी 1400 प्लस बच्चे लाइव हैं तो कम से कम लाइक कर देना कि सर बिलकुल 1400 बच्चे लाइक कर देना कम से अग्रिस लाइक तो करते ही है या चलो देखो बताब गया होगा संजे सुवर्मन्यम ने डैन डेविट प्रुषकार जीता इस राइल का आईए भारत के समिधान के किस अनुछेद के प्रावधानों के तहत भारत प्रुषकार प्राप्त करता के नाम के लिए उपसर या प्रते के रूप में इस्तिमाल नहीं किया जा सकता कुशन नमर 69 क् वही से सुरुवात करिए बिल्कुल कुछ नहीं था सवाल में यह सीधे कह दिया सर जो उपाधी है वो उपाधियों का अन्त कर दिया गया उपाधियों का अंत क्या होगा उपाधियों का अंत किया गया आर्टिकल नमबर 18 आसान तो सवाल है ये बिल्कुल आसान सा सवाल आपको पता होना चाहिए कि उपाजियों कांत किया गया आर्टिकल नमर 18 से 17 के बात करें अच्छू अच्छूत है 19 तो सब्सक्रता का अधिकार है एक है चलिए फिर इसको इसकिप कहा है करते हो ये तो आसान सा सवाल था कि वह अकादमी के परमुक की रूप में न्यूक्त किया गया था तौतां गंभिर विरिंद्र सहवाग सुनिल जोसी या रावल द्रविड कुश्चन नमर 70 क्या होगा कोश्चन ही समझ में ना आए यही तो बात है बच्चे इससे लिए इतनी लंबे कोश्चन बनाए जाते हैं ताकि आप गलती करो और सलिक्शन ना हो तो हमेशा आपसे हमबल रिक्वेस्ट है हमबल रिक्वेस्ट है कि अगर ना आए तो इसकिप करना यह जायदा बेटर आपके लिए ठीक है देखो राहुल दर्विट को बनाया था बच्चे किसे राहुल डर्विट SUNIL جोसी तो कौन है ये मुखर चैन करता बने है मुख्य चैन करता बने है कौन सुनिल जोसी ठीक है इस फीनर रहें ये पहले की किस भारतिक रिगेटा ने दो टेस्ट तेहरे सतक बनाए है करुंद नायर विरंदर सहवाग विराथ कोहली यह सुनिल गावसकर कुष्ट नमर्थ 71 विरंदर सहवाग विरंदर बैया दो टेस्ट क्यों देखो विराथ कोहली सुने लगावासकर करून नायर ये पहले टेस्ट में तीहरा सतख बनाए थे यह पहला टेस्ट में तीहरा सतघ लगाँ ते किया होगा करून नायर। कर बैटए लिए कि भारत में खरीप कामौसम काफ़ी हद तक डैस से मेल खाता है तो किस मॉंसुन से मेल खाएगा दच्छिन पस्चिम मान सून दच्छिन पुरु मान सून पुरु अतर मान सून या उत्तर पस्चिम मान सून कुशनमर सेविंटी टू क्या होगे ज़र बता दिजी कमेंट बॉक्स में दच्छिन पस्चिन मानसून भारत में खरेप का मौसम कापी हद तक मेल खाता है दच्छिन पस्चिन मानसून से क्यों क्योंकि अगर दिखो एक्स्प्लेशन की जो आदत है न वो छूड़ता नहीं है यार खरेप यानि यह चुलाई आगस्ट में बोते हैं और सितंबर ओप्शन नमबर वन इज राइट तीबती अध्यात्मिक नेता दलाई लामा ने भारत में किस्वर सराजनितिक सरण की मांग की थी अब से जो कोश्चन मिलेंगे कोश्चन नमर 73 से बिलकुल आपको नए तरह की कोश्चन मिलेंगे 1973, 1957, 1959, 1962 चलिए तो क्या होगा बच्चे? 1969 में दलाई लामा ने भारत में राइनितिक सरण की मांग थी ठीक है? आठ बार के विश्व चैंपियन स्क्वेस खिलाड़ी निकोल डेविड की स्देश के हैं एट टाइम्स वर्ल्ड चैंपियन स्क्वेस प्लेएर निकोल डेविड बिलोंग्स टू विच कांट्री? जर्मनी, मलेशिया, घाना, अर्जेंटीना, कुशन वर 74 क्या होगा? मलेशिया के हैं आठ बार के विश्व चैंपियन स्क्वेस खिलाड़ी निकोल डेविड किस देश के मलेशिया के हैं महाइस्वरि सारी से जुड़ी राने का नाम बताईए देखो कैसे कैसे कोर्शन बनते हैं और मैं आपको बता दू ये कोर्शन भाईया PCS में पूछा है ये कोर्शन आपको PCS में देखने को मिला है तो क्या होगा? अहिलिया बाई होल कर क्या होगा बच्चे? अहिलिया बाई होल कर जो कहा की महरानी है तो MP, भारत के बायोस्फियर रिजर्व के संदर्व में नमलिकर्ट में से कौन बायोस्फियर रिजर्व नहीं है? अचान कमार, अगस्त्य मलाई, दाची गाम, नौकरेग, कुशन मर्च 76 चल्दी बता दो क्या होगा कुशन मर्च 76 बता ही क्या होगा जल्दी अचान कमार, क्यों, ये कहा है, ये भीया, ये 36 गड़ में है, ये कहा है, ये 36 गड़ में है, अगस्त्य मलाई, तमिल नाड़ू, दाची गाम, जमुकरेग, मिखा ले, नौकरेग, मिखा ले, ठीक है विद्रो, 1857 के विद्रो के दवरान, फैजा बाद में, निर्मिकित में से किष्ण नेत्रिट किया, कुमर सिंग, मौलिवा, मदूला, बेगा, महसरत महल, खान, बहादूर ना आए, बिल्कुल स्केप कर दो, ये ज़्यादा बढ़िया है जोर लगा तो जोर लगा, लेट्स क्रैक इट, जोर लगा तो जोर लगा, जल्दी जोर लगाओ छेपुट गार दे, मौलवी अहमदुला, पैजाबाद, कुमर सिंग, बिहार, पेगाम अजदमल की बाप करेंगे कहा, लगनाओ घुर आवड, लगनाओ आवड, लगनाओ आवड, happiness who is the author of the book the ministry of you taste आई सहाब हिंदी मना हमारे टाइप राइटर है वो सहाब मुष्ट हैपिनेस पुष्ट के लेखा कौन है जुमपा लाहिडी अरुंदुति रुवाय अनिता देशाई अनिता अपकोस कुर्ष्टन वर सेविंटी एट क्या होगा अरुंदति रुवाय औरे पत्चे अरुंदति रुवाय अरुंदति रुवाय तगोड भूड certains मामोली चीज़ों का देवता कि लिखा अरुंदति रुवाय ने लिखा है द लूलैंट किस ने लिखा चुमपा लाहिडी ने लिखा है स्मौल देंग्स मामूली चीजों का देउता किस ने लिखा और उन्धति रुवाई ने लिखा है दल्लू लेंट किस ने लिखा चुम्पा लाहिडी ने लिखा है प्रांतों में डायर्की के उन्मूलन की सिफारिश की गई थी देट मिंस कहता है द्वैद सासन द्वैद सासन को हटाने की सिफारिश की गई थी राज्यों में किस अक्ट के चरी ने लिंक को सेर करें कब जम 15 तो करवा दो आज बताओ कहां बच्चे पढ़ाते थे यार 35 कहां बच्चे चले गए सब मजा नहीं आ रहा है ऐसे पढ़ने में हमें सेलेक्शन नहीं कि मजा देखना है मजा देखना तो कपिल सर्मसों भी आएका राक्री नौ बच्चे असर्टरडे न प्रांतों की बात कर रहा है 1919 में केंद्र में हटाया गया था 1919 में केंद्र में हटाया गया था हमने राज्य की बात की हमने प्रांत की बात की ठीक है हमने कहां की बात की प्रांत की बात की खूब लड़ी मर्दाने वो तो जासी वाली रानी थी किसके द्वारा लिखा गया सुवद्रा कुमारी चवहान सुरिकान तिरपाथि निराला महादेवी वर्मा रामधारे से दिन कर चलिए गहीं दो खूब लड़ी मर्दाने वो तो जासी वाली राणी रानी ती नहीं रानी भी लिख नढबाव inh अगर मैं अपने सेशन में कुछ निया कोशन आपको सीखा पाता हूँ अगर आपको लगता है तो बिल्कुल सीखते हैं तो सिसन को लाइक करते हैं जरा थम दिखा देना यार मज़ा आ जाता है मतलब मैं आपकी खिले वे चेहरे दीखता हूँ कि बिल्कुल मैं आपको समझा पाता हूँ तो हमें भी थोड़ा सा अच्छा लगता है आज कहां कितने इमोजी वगर भेजा करते हैं तो आज क्या हो गया सबको बॉंबे स्टॉक एक्स्चेंज पर पहला एक्स्चेंज ट्रेड़िड इंडेक्स डिरिवेटिव कॉंट्रेक्ट किस वर्स में कारोबार किया गया था शुरुबात किया गया था 2009 2024-1994 नी won Колको q किना कर्ण लें a k 1944 में कूर्श आ संक्री के एप perfect सब्सक्राइब को य beings两box ़र्स देखो मेरा मोटी कि मेरा मैक्सिम्त कि 50 पर शहां कराता था आफ60 कुर्षन प्योंट में ताक्ता कि बल्ल्द कि आपको मैं ज्यायर ज्यादा पढ़ा सक्का थाइंक्यू देखो मज़ा आया समझ मार रहा है ना मुझे बस यही संतुष्टी मिल जाते हैं मैं पढ़ाता हूं बच्चे बस समझते हैं तो क्या होगा इसका 2004 सर इस्टूडियो बहुत जल्द दिखेंगे बच्चे परिसान ना हो मुझे भी मज़ा नहीं आता यार यहां लगता है मैं बैठा हुआ बांध दिया गया मुझे एक ही जिगा तो मैं कुछ यादा एक्स्प्लेंड भी नहीं कर पा रहा हूं तो 2017 में श कितर पर्देश नागा लैंड या असम कुछन नमरेटी टू अ कि अस्टम क्या होगा बच्चे धोती गामुसा असम का स्वदेशी कपड़ा परतीक है इसका असम का स्वदेशी कपड़ा परतीक है ठीक है ये याद रखना ये कोस्टन कहीं नहीं मिलेगा बयार बहुत धूंडना पड़ता है मतलब कहने का मतलब है जो भी पीसेस लेवेल कोस्टन है जो अच्छी कोस्टन होते हैं ताकि उसके जरिए मैं आपको छोटे-छोटे कुछ कोस्टन करा सकूं बता सकूं जब तक नई संसद पूरे वर्ष के लिए बजट पारित नहीं करती तब तक सरकार परसासन के खर्चों को पूरा करने के अनुमती क्या देती है बताइए वाइस वोट वोटन अकाउंट वोटन एडजस्टमेंट ठीक है वोटन एडजस्टमेंट या एलेक्ट्रॉनिक वोट क्या होगा कुछ नमर एक्टी थरी खुज़र नमर एटी थरी क्या होगा वोटन अकाउंट जब तक संसत पूरे वसले बजट पारित नहीं करती तब तक वो सरकार खर्चलाते हैं उसे वोटन अकाउंट कहते हैं क्या कितना वच्चे वोटन अकाउंट कहते हैं क्या होगा तो सब्सक्राइब की बात करेंगे बच्चे सेकेंड बैकवर्ड क्लास एक मिनट यह जो जवाब है आपका राइट होगा ओप्शन थर्ड ठीक है क्या होगा बच्चे ओप्शन थर्ड होगा यह जो काका कालेलकर है यह फर्स्ट हैं काका कालेलकर जो हैं वो पहले हैं काका कालेलकर जो हैं वो पहले हैं बीपी मंदलेज राइट क्या होगा बीप गवान लाल साहनी है जिसने बीपी मंदल केहा बिल्कुल है यहां काका कालेलकर को देख कर घबराने की कोई आउसकता नहीं है काका कालेलकर क्या थे पहले पिछरा वर्जायों की अध्यक्स थे काका कालेलकर। है उसकार की अरे कहा है कालेलकर के चक्कर में हो कहा है अपने गलती करवा रहे हो मैं तो कहा हूं कि यह पहले थे का अपने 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 और विकास रिपोर्ट किस संस्था ने परकासित की WTO, ILO, World Bank या UNDP क्या होगा UNDP जारी करता है मानविकास रिपोर्ट हमें सहया रखना और मैं रैंकिंग में पढ़ा चुका हूँ आपको वाइफाई स्टाडी स्टूरियो यहां भी पढ़ा है आपको साम के साथ बज़ेवाले में Which of the following is not a part of the Meghalay Plate you नमने कितमे से कौन Meghalay पठार का हिस्सा नहीं है Jaintia Hills, Khase Hills, Garo Hills या Palamoo Hills क्या होगा कुशन No.86 Which of the following is not a part of the Meghalay Plate you नमने कितमे से कौन Meghalay पठार का हिस्सा नहीं है, भाग नहीं है Jaintia Hills, Khase Hills, Garo Hills या Palamoo Hills क्या होगा कुशन No.86 होना इस सब्सक्राइब कर चाहिए भार्थ यहां ना है? यह जार्खन चला जाएगा तो आसां सा सवाल था ये तो आसां सा सवाल है जैनतियाग खासी गारों ये कहां मिघाले है और गारों खासी जैनतियाग नाम से जंजाती भी रहती है वहाँ मिम्रिकित में से किस हिमालई परवत माला में बनिहाल दर्रा लोकेट है ग्रेट हिमाले पीर पंजाल लद्दाख या जासकर किस हिमालई परवत माला में बनिहाल दर्रा लोकेट है ग्रेट हिमाले पीर पंजाल लद्दाख या जासकर क्या होगा बच्चे कुशन परवत बताइए तो क्या होगा सर्पीर पंजाल जब मुकस्मिर में है यानि किस हिमाली परवतमाला में बनिहाल दर्रा इस्तित है बच्छे पीर-पंजाल में इस्तित है जासकर में नहीं यार यह मैं करा चुका हूँ ऐसे कुशन में गलती करोगे कैसे सेलेक्शन होगा बताओ थर्ड राउंटेबल कॉन्फरेंस वाज हेल्ड इन दा येर तिरती गोल में सम्मेलन वर्स डैस में आयूजीत किया गया था बहुत मेहनत करनी है बच्चे बहुत मेहनत करनी है आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा रिवीजन करो चितना रिवीजन करोगे उतना बेटर आपके लिए तो थर्ड राउंटेबल कॉन्फरेंस कब आयोजीत किया गया तो जरे कमेंड वाक में बताएं 32, 31, 33 या 30 1932 या 30 में पहला, 31 में दूसरा, 32 में तीसरा ये तो है सिंक्वेंस ये तो सिक्वेंस है भारत के राष्टेगीत की विशिष्टा की सुपन्यास में थी सिवा सदन्द, देवी चौधरानी, आनन्दमठ, दुर्गे सनन्दनी, कुश्चन वरिटे 9 चले बताएं क्या होगा आनन्दमठ, बंकिम, चंदर, चटर जी, ये तो है राष्टेगीत की बात करेंगे ये तो असान सा सवाल इसको तो बता दोगे ये भी गलती करोगे भारते समिधान का कौन सा अनुछेद अल्प संख्यकों को सैक्षनिक संस्थानों के स्थापना और परसासन का अधिकार देता है 17, 32, 39 या 30 क्या होगा कौन सा अनुछेद अल्प संख्यकों को सैक्षनिक संस्थानों के स्थापना और परसासन का अधिकार देता है अनुछे 30, 39 में सरकार मदद करेगी आपको 30 में आप खुद कर सकते हो 30 में आप खुद कर सकते हो 39, 30 में कनफ्यूजन पढ़ेगा आपके मन में इसलिए मैंने बता दिया 32 तो सर्रीट जारी करते हैं 32 क्यों कहते हो यार समय धानिक उप्चारों का अधिकार होता है 17 चुआ चूत मुगल सराय स्टेशन का नाम बदल कर क्या रखा गया गुपाल कृष्ण गोखले मदन मोहन मालविये देन द्यालू पाध्याय राम मनुहर लोहिया चलिए बताइए मुगल सराय स्टेशन का नाम बदल कर क्या रखा गया गुपाल कृष्ण गोखले रखा गया मदन मोहन मालविये रखा गया देन द्यालू पाध्या रखा गया राम मनुहर लोहिया रखा गया दिन द्यालू पाध्याय देखतो जब अगर आप जाते होगे तो कोड रेल ट्रेंड टिकट लेते होगे तो डीडियू कोड देखता है मुगल सराय क्या देखता है डीडियू क्या देखता है डीडियू देखता है कोड यह देखता है डीडियू कभी अपने टाइप किया होगा तो नहीं तो अभी देखना आया सिर्दिस या रेलेवेज हम लोग टिकट बूक करते हैं प्राचेन भारती दर्शन के अनुसार प्रुशार्थ या जीवन के चार उद्देश में सामिल कौन नहीं है अमा मोक्ष अर्थ या यस कुश्चन नमर नाइंटीटू क्या होगा चल्दी यस कोई मतलब नहीं है अमा मोक्ष अर्थ के सामिल है यस सामिल नहीं है नमर के तरह से किसे पीगाइवियन टैक्स के रूप में वर्गे क्रिद किया जा सकता है लॉंग टर्म कैपिटल गेन टैक्स कॉर्पोरेट टैक्स कारबन टैक्स या इंकम टैक्स कोशन नमर नाइंटी थरी किसे पिगोवियन टैक्स के रूप में वर्गे क्रिद किया जा सकता है कार्बन टैक्स को पिगोवियन टैक्स के नाम से जानते हैं कार्बन टैक्स को पिगोवियन टैक्स के नाम से जानते हैं कुशन मोग 94 संजुगत takes mapdand के अनुसार एक मेगा सहर के रूप में जो से कौलिफिकेशन है अहरता प्राप्त करता है जब उसकी जण संख्या न्यूंतम और कितनी जण संख्या चाहिए हमें एक मेगा सहर के रूप में उपाधिव प्राप्त करने के लिए पाँच मिलियन, दस मिलियन, पंदरा मिलियन या बारा मिलियन कोशन नाइटि फोर क्या होगा दस मिलियन क्या होगा दस मिलियन पोपुलिशन चाहिए एक मेगा सहर के रूप में ट्राप्त करने के लिए अकॉर्डिंटो यूएन, अकॉर्डिंटो यूएन करेटेरिया 2019 में थोक मूली सुचकांग जो है, वो WPI फॉलसल प्रैस इंडेक्स की गणना के लिए डैस को अधार वर्स के रूप में लिया जाता है क्या होगा क्या होगा कॉशन नमबर 95 क्या होगा बच्चे जड़ा कमेंट बॉक्स में बताइए क्या होगा 2019 में थोक मूली सुचकांग की गणना की बात करें तो अधार वर्स के रूप में लिया जाता है 2011-12 किस से चेंज किया गया दुस्तार 2045 से चेंज किया गया अधार बारा है को का चौदा पंद्र कहाँ हो गया लाले कहां कर दिया 14 15 कि अवी तो 11 वारा ही है कि डबल्लू पी आइक की बात कर रहा है खर प्रून की नहीं सी पी आइक नहीं पुछा डबल्लू पी आइक की बात किया की कोशन देख ले देखें कहता है जन सांखी की संक्रमन डेमोक्राबिक जो ट्रांजीशन है त्योरी है तो जन संख्या जो चक्र चलता है तो तीसरा चरण में क्या होगा हाई फर्टिलेटी लो मॉटिलेटी है तो यह है कि उच्छ परजनन चमता कम मिर्तियूदर कम परजनन चमता क्या होगा से कम परजनन चमता कम मिर्तियूदर तीसरा स्टेज में क्या होगा कि जन मी कम होगा और मिर्तियूद्ष भी कम होगा क्यों जन mandatesly कम होगा क्यों कि जो fertility rate है वो घटता है लोग पढ़े लिखे हो जाते है एक बच्छे की सोचने कम संतान सुके इंसान और कम मिर्तियुदर क्यों कि भया जो हेल्थ फिसलिटीज है वो बहुत बढ़ जाता है अब देखो ना कोरोना वायरस आया हम लोग अब सुने कोरोना वायरस आ रहा हम लोग क्या होगे अवेर होगे निकलना नहीं चाहरे है घर से आप घर से पढ़ रहे हो मैं घर से हुआ ओक्ड़ा रहा है मैं खखे घर से पहले में क्या होगा कि जी उच्प झनाज समता है और फुच मिर्तियूदर यह पहला है यह पहला है उच्प प्रचिकर सामता उच्प मिर्तियूदर यह पहला है ठीक है तो अबस्स नमबी तूरी बंगला पावा जो एक म्यूजिकल इंस्टूमेंट है फॉक म्यूजिकल इस्टूमेंट्स यह किस राज से रेलेटेड है विश्ट बंगाल करनाटक ओडिशा या गुजरात कोश्रम नाइट सेवें पुजर राजपुत जी आज कुछ एक्स्प्लेंशन नहीं देंगे बच्चे जब मैं एक्स्प्लेंट करूंगा इस कोस्टन को मैं समझा दूंगा ठीक है ठीक है ठीक है बच्चे मुकेश कुमार पेडियाप के लिए आप मेरे टेलिग्राम चैनल है रोहित सर ठीक है रोहित सर में एड हो जाओ आप पेडियाप आपको मिल जाएगा प्रिसान होने की जरूरत कहीं नहीं है गुजरात तूरी बंगला पाव यह कहां गुजरात का लोकवादियंत्र है इसका है गुजरात का लोकवादियंत्र है क्यों वेस्ट बंगाल से प्रेम हो गया आपका वेस्ट बंगाल दे रहो ऑप्शन इन सिप्टम्बर 2019 सिप्टम्बर 2019 में डैस नी 2021 की आउधी के लिए Association of World Election Bodies की अथिक्स्ता की थी ओम परकासरावत, सुशील चंदरा, असुक लवासा या सुनिल अरूणा क्या हुआ सुनिल अरूडा इज राइट अंसर, सुनिल अरूडा इज राइट अंसर, क्या होगा सुनिल अरूडा इज राइट अंसर थी क्या बच्चे, नमलिकित में से कौन सा भारते समविधान की समवर्ति सुचे मूल लेकित कोई वस्तू नहीं है बताइए बैंकिंग, दिवालियापन और दिवाला अपराधिक परक्रिया या क्रिमिनल लौग देखो मज़धार कोष्टन है कोष्टन नमर 99 बिलकुल मज़धार कोष्टन है यह कहां सर समवर्ती सुची में नहीं है या यह केंद्र सुची में है अब यस बैंक की हालत छूपी नहीं है सरकार तुरंट हरकत में आई एस वी आई ने गोद ले लिया समझंघी सरकार भी देखेगा राश रुखेगा क्रिमनल लौक की बात करें केंद्राद की देखेगा राश सरकार भी देखेगा कि में है चिए चाहँ हो एक जोटेंचा है । आप सोचो ये होट होट टॉपिक था इसलिए मैंने इस कोश्चन को फ्रेम किया हाँ कौन बच्चे उसको मारी दो इदम मार दो इसको दुबारा दिखे ना UK और भारत के सोथकरताओं ने एक हाथ धूने वाला रॉबर्ट विक्सित किया है जिसे क्या नाम दिया गया गोप हेपे होप पेपे कुश्चन नमर हंड्रेड क्या होगा पेपे क्या होगा बच्चे पेपे होगा तो अब जरस अपने मार्क्स सेयर करो कितने मार्क्स आये हंड्रेड में और नेक्ट विक से रेल्वे तो चली रहा है धुवधार मैं चाहता हूं वैसे बच्चे जो अभी रेल्वे के तयारी कर रहे हैं बिल्कुल आन अकाडमी पे जुड़ जाओ अभी भी समय है अभी भी टाइम है बिल्कुल जुड़िये और एसेसी वहिया जीरो टी हीरो एसेसी की बैस लेकर आ रहे हैं और डियाडियो नेक्ट विक से तो कौन-कौन सा कोर्स चल रहा है अन अकाडमी पे बिल्कुल वेट करना बीस हजार लाइव कोर्स तो फ्री है ही इसके अलावे इसे इसी CDL चलेगा रेलएव से चल रहा है और डेयाडियो चल रहा हैगर आपज दिल खोल कर जुड़िए कैसे जुड़ें के बिल्कुल आसान प्रोसेस है सबसे पहला शेकर लांग। को डाउनलोड करें, डाउनलोड करने के बाद open करें, open करने के बाद क्या करना होगा बच्चे, mobile number fit कर दें, mobile number fit करने के बाद get OTP करेंगे, OTP करने के बाद ये सारे exam है, एक बार purchase कर लिया, banking goal select किया, bank के सारे exam देखरो सामने सब कुछ दे सकते हो, SAC के सारे exam दे सकते हो, railway के सारे exam दे सकते हो और DRDO वालों CDS FCAT आपको select करना पड़ेगा Get subscription पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद कहेंगा क्या चाहिए कैसे payment करोगे David credit जिसे चाहिए कर देंगे यह process है How are the session, session कैसा आप हमें comment करेंगे जरूर बताइएगा और यह हमारे टेलिग्राम चैनल है जहां भी आपको PDF मिल जाएगा अभी आपको PDF मिल जाएगा और कल सुबा आठ से दस फिर से session होगा जो मज़िदार धमाकेदार session होगा तो how is the session, session कैसा आप हमें comment करेंगे जरूर बताइएगा और अच्छा लगा हो तो like करकी जाना share करना अपने दोस्तों के साथ मिलते हैं कुछ इसी तरीके से धमाकेदार session के साथ तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए goodbye, take care